साथियों, आपको मुद्दे से भटकना नहीं है। एक आपका ट्रेंडिंग चल रहा है, दूसरा आपको ट्रेंड पे ले जाना है। तीन तारीख, तीन सितंबर को सुबह 11 बजे से आपकी ट्विटर पर नई मुहिम शुरू हो जाएगी, लेकिन पुरानी मुहिम को छोड़ना नहीं है। पुरानी मुहिम भी आपकी अपनी है, नई मुहिम भी आपकी अपनी है। टीम VacancyJobAlert.com भी आपके साथ खड़ी है, हरियाणा के अन्य टीचर्स भी आपके साथ खड़े हैं, और जो भी मुखर्जी नगर या बड़ी बड़ी अकेडमीज, बड़े बड़े यूट्यूब चैनल वाले टीचर भी आपके साथ खड़े हैं। तो आपको अपनी मुहिम को छोड़ना नहीं है। आज मैं बड़े बड़े खुलासे आपके सामने करूंगा। आज हम बात करेंगे स्पेशली हरियाणा की। HSSC Haryana staff selection commission क्या-क्या खेल आपके साथ खेलती है, आज सिर्फ उस मुद्दों पर ही बात होगी, सिर्फ उन मुद्दों पर ही बात होगी। तो सबसे पहले बच्चों, आप लोगों का जो काम होना चाहिए वो ये है कि जिस बच्चे के पास ट्विटर अकाउंट नहीं है, जो भी आपका साथी, खासकर लड़कियां, लड़कियां बहुत कम ट्विटर यूज करती है, ऐसा तो आप लोग भी जानते हैं, तो उनको भी बोलिए वो भी ट्विटर पर आए और आप लोग भी ट्विटर पर बने रहें। सबसे पहला काम आपका ये होना चाहिए कि आप लोग ट्विटर पर सबका अकाउंट जोड़ दीजिए। मम्मी पापा भाई बहन जो, जो कोई भी फोन यूज करता है, स्मार्टफोन यूज करता है, उन सबको ट्विटर अकाउंट पे ले आइए और वहां पर दबाकर ट्वीट करवाइए। ठीक है, सबसे पहला काम यह है। सब जानते हैं मैं कौन से ट्वीट की बात कर रहा हूं, कुछ देर में बताऊंगा अभी। दूसरा काम, मीडिया का बाइकआउट कीजिए, मीडिया का बिल्कुल बाइकआउट कीजिए, चैनल डिलीट कीजिए, चैनल को अनसब्सक्राइब कीजिए, देखिए ही मत। भैया मैं बता दूं आपको, दस दिन पहले मेरे पिताजी टीवी देख रहे थे, उन्होंने न्यूज चैनल लगाया, रिया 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 रिया, आठ से नौ चैनल देखे, रिया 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 रिया, बंद। पिताजी ने बोला न्यूज चैनल वाले सिर्फ बकवास करते हैं। ये तो मेरे पिताजी के बोल हैं जिन्हें कोई मतलब नहीं है। तो मैं ये बताना चाह रहा हूं आप लोगों को कि न्यूज चैनल का सबसे पहले बाइकआउट करना शुरू करो। जिसका काम होता है आपके मुद्दे उठाना, वो ही आपको बरगला रहे हैं। मीडिया का काम है आपका मुद्दा उठाना, आपका काम थोड़ी ना है ट्विटर पर फेसबुक पर आपका मुद्दा उठाना। मीडिया किस लिए है? लेकिन वो नहीं कर रहे हैं तो उनका बाइकआउट करो, खत्म कर दो उनको। वो सिर्फ उस तरफ जाते हैं जहां पर बिजनेसमैन लोग उनको लेकर जाते हैं, जहां से उनकी फंडिंग बनती है, ठीक है ना, वो उस तरफ जाते हैं जहां से उनकी टीआरपी बनती है। तो आप उनकी टीआरपी को खत्म कर दो, ठीक है। सबसे पहला काम, आप लोग मीडिया की टीआरपी को खत्म करते हुए चले जाओ, बिल्कुल बंद कर दो। किसी टीचर को उल्टा मत बोलो कि वो आपके साथ नहीं है, टीचर आपके साथ आ जाएंगे, अभी नहीं है दो दिन बाद आ जाएंगे। आपकी मुहिम कोई एक दिन की नहीं है, आपकी मुहिम अगले पंद्रह बीस दिन चलने वाली है। कल सुबह ग्यारह बजे से जो हरियाणा के बच्चे करने वाले हैं उसको कल ग्यारह बजे से रात के शाम तक करके छोड़ मत देना।
ठीक है, गोली भी मिलेगा आपको, मीठी गोली चूसने को मिलेगी, लेकिन वहां रुकना नहीं है आपको। वो गोलियां मिलेंगी लेकिन आपको सिस्टम बदलना है। आपको सिस्टम बदलने के लिए इस बार आवाज उठाई है, इसलिए आप लोग वर्ल्ड वाइड नंबर वन ट्रेंड कर रहे हैं। पता है आप सबको, सेंट्रल लेवल की भर्तियों पे जो आपने आवाज उठाई, hashtag speak up for SSC and railway students, वो आपका वर्ल्ड वाइड नंबर वन ट्रेंड कर रहा है और उसे रुकने भी नहीं देना है। मैं नहीं चाहता कि आप अपनी स्टेट पे फोकस करते हुए सेंटर की उन भर्तियों को भूल जाओ, ठीक है ना बच्चों। ज्यादा से ज्यादा देखिए, टीम VacancyJobAlert आपके साथ है। मैं आप लोगों के मुद्दे उठा रहा हूं, टीम उनको शेयर कर रही है, ठीक है ना। तो मुद्दे बने रहेंगे क्योंकि आप हमारी जान है, आप बच्चे हमारी जान है। हरियाणा हमारा सबसे पहला स्रोत है जिन्होंने हम पर विश्वास किया, पूरे हरियाणा में हमें नाम दिया, तो अब हम आपका जरूर साथ देंगे, हम बच्चों के साथ हैं, ठीक है बच्चों। पेरेंट्स को जोड़ लो, घर में अगर चार एंड्रॉयड फोन है तो मैं चाहता हूं चारों में ट्विटर हो, ऐसा आपका काम होना चाहिए, आप बच्चों का होना चाहिए, पड़ोसी का, भाई का, दोस्त का। कुछ बच्चों तक मेरी वीडियो नहीं पहुंचेगी, किसी और टीचर की पहुंचेगी, ठीक है। सब टीचर वीडियो बना रहे हैं, आपको पता है कि आप वीडियो बनाकर वहां तक नहीं पहुंच सकते जहां पर हम टीचर्स लोग आपको पहुंचा देंगे, क्योंकि टीचर्स लोग आपकी मदद करेंगे बच्चों से बच्चों को कनेक्ट कराने की। मुहिम आपकी है, आपको लंबा लड़ना है इस बार, ठीक है। तो मैं आज HSSC के कुछ खुलासे लेकर आया हूं आपके सामने, अभी वीडियो में बने रहो, मैं बहुत सारी बातें आपको बताने वाला हूं। अब देखिए, सबसे पहले मैं बात करूं HSSC की, तो भैया जेबीटी की 2012 में भर्ती आई थी, तब HSSC के हाथ में ये नहीं थी, ठीक है। तो 2012 में ये भर्ती आई थी 8763। जेबीटी वाले बच्चों ने यहां पर ज्वाइनिंग ले ली 8763। 2012 से क्या चल रहा है अब 2020, 8 साल में कोई भर्ती नहीं। इसमें कांग्रेस भी जा चुकी है, इसमें बीजेपी भी आ चुकी है। 8 साल तक कोई भर्ती नहीं। एचटेट होता है, एचटेट में हर बार 2 से 3 लाख बच्चे सेलेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। 1 लाख मान लो आप, 1 लाख बच्चे आपके एचटेट क्वालिफाई हो गए हर बार, ठीक है। कितने लोग जुड़ गए? मैं मान के चलता हूं कि हमारे पास इस समय 5 लाख बच्चे हैं जो एचटेट क्वालिफाई हैं। अब इनका 5 साल का इनको दिया जाता था, अब 7 साल कर दिए गए। 7 साल के लिए इनको एक पत्र थमा दिया जाता है, लेकिन वो पत्र काम क्या आ रहा है बच्चों? उनको पांच, पांच लाख बच्चों को 7 साल के लिए एक पत्र थमा दिया गया कि जब कभी भर्ती निकलेगी आपको बुला लिया जाएगा। क्या करें उस पत्र का? बहुत से बच्चों ने तो या फिर हमसे बड़े भी होंगे कुछ, उन्होंने उस पत्थर को अपने बच्चों को दिखाने के लिए दीवार में सजा दिया है। बाकी उसका उनकी ज़िंदगी में कोई रोल नहीं रह गया है, उनकी ज़िंदगी लगभग लगभग बर्बाद हो गई है, ठीक है, क्योंकि वो लोग कई साल लगा दिए इन चीज़ों में, ठीक है, भर्ती के पीछे कई साल लगा दिए लेकिन भर्ती नहीं आई, और वो लोग अपने कहीं ना कहीं जो उनकी क्षमता थी वो भी अपनी भूल चुके हैं। अब मैं आगे आपको बता दूं, कैनाल पटवारी, सुनना आप लोग, कैनाल पटवारी की जो भर्ती आई थी, कैनाल पटवारी की भर्ती आई, ध्यान से सुनना कि आपके साथ क्या-क्या हो रहा है। कैनाल पटवारी की सबसे पहले भर्ती आती है 2007 में, 2007 में, जिसका एडवर्टाइजमेंट नंबर था जीरो पांच दो हजार सात। 2007 से लेकर 2015 तक इस भर्ती की कोई कहानी नहीं, कोई कहानी नहीं, निकाल के रख दिए एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो पांच दो हजार सात, और उस समय कैटेगरी नंबर था चार, कैटेगरी नंबर चार। क्या आपको पता है ये बात? 2007 में पहली बार कैनाल पटवारी निकला, 2015 में इस कैनाल पटवारी को दोबारा से री एडवर्टाइज किया गया। कितने साल हो गए? कितने साल हो गए? आठ साल। 2015 के बाद 2019 में इसको फिर से री एडवर्टाइज कर दिया गया। यहां तक तो ये दसवीं बारहवीं पे चल रहा था कि दसवीं वाले बच्चे भर सकते हैं, बारहवीं वाले, यहां आके इसको ग्रेजुएशन बेस कर दिया गया। बच्चों ने सहन कर लिया, कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। 2007 से 8 साल लगाए यहां, यहां से 4 साल 5 साल हो गए, 2020 हो गए अब तो, लेकिन 2019 में फिर से यह भर्ती निकाली गई, तो 5 साल अब हो गए हैं। तो आप कैनाल पटवारी के टोटल जोड़ लो, 13 साल से मतलब सरकार को कैनाल पटवारी की जरूरत ही नहीं पड़ी। तो फिर 13 साल से कोई रिटायर नहीं हुआ क्या इस डिपार्टमेंट में? कोई रिटायरमेंट हुआ तो उसकी जगह काम किसने किया? कौन काम को संभाल रहा है? समझ में आ रहा है कुछ? मतलब उस समय 2007 में तो मेरे पास आंकड़ा नहीं है कि कितनी वैकेंसी थी। 2015 में ये वैकेंसियां थी कैनाल पटवारी की आठ सौ बानवे, आठ सौ बानवे वैकेंसी थी। इसका मतलब उस समय होगी लगभग 400 के करीब, 400 से 892 हो गई 8 साल में। लेकिन आप लोग ये देखो, इन भर्तियों का कुछ भी नहीं हुआ। आठ सौ बानवे कैनाल पटवारी नहीं है हरियाणा में इस समय। अभी तो देखो 2019 में 1100 कर दिया गया। कैनाल पटवारी की टोटल भर्ती 2019 में हो गई है 1100, ये लो 1100 कर दी गई है। तो इसका मतलब ये हुआ कि 13 साल से बढ़ते बढ़ते वैकेंसी 1100 हो गई, मतलब रिक्वायरमेंट तो है। अगर वैकेंसियां बढ़ रही हैं तो इसका मतलब रिक्वायरमेंट तो है, है ना। तो रिक्वायरमेंट है तो आप क्या कर रहे हैं जनाब? HSSC क्या कर रही है? इन भर्तियों को इतना लंबा क्यों लटकाया गया है? हर बार चुनाव के समय आपको गोली दे दी जाती है, चुनाव के समय आपको गोली दे दी जाती है, चुनाव के समय आपको गोली दे दी जाती है। ठीक है, अब आपकी बात पहुंचनी चाहिए, नंबर वन पे पहुंचनी चाहिए। एक और मुद्दा, एक और पॉइंट बताता हूं आपको। पहली बार ग्राम सचिव निकलता है 2013 में। 2013 में एडवर्टाइजमेंट नंबर जीरो दो दो हजार तेरह पे टोटल वैकेंसियां होती है 250, 250 वैकेंसी निकलती है, कोई भर्ती नहीं होती है। 2015 में ये री एडवर्टाइज हो जाती है, यही भर्ती 2015 में री एडवर्टाइज हो जाती है और ये वैकेंसी बन जाती है 435। ठीक है, 2015 से 2019 में ये फिर से री एडवर्टाइज हो जाती है, यही वैकेंसियां बढ़कर बन जाती है छह सौ सत्तानवे। इसका मतलब वैकेंसियां बढ़ रही है तो रिक्वायरमेंट तो है। मैं तो ये कहना चाहता हूं कि वैकेंसियां बढ़ रही है तो काम करने के लिए बंदों की तो जरूरत है। तो फिर 8 साल से 13 से 19 20 लगाओ आप, 8 साल ही हो गए। 8 साल से कनाल पटवारी, ग्राम सचिव या कनाल पटवारी, सॉरी ग्राम सचिव, ग्राम सचिव के पद को कौन संभाल रहा है? ग्राम सचिव के पद को कौन संभाल रहा है? इतने पद खाली हैं तो इनको संभाल कौन रहा है, है ना? छह सौ सत्तानवे पद खाली है, मतलब छह सौ सत्तानवे गांव में ग्राम सचिव जैसी कोई सुविधा नहीं है। मैं तो मिनिमम मान के चलता हूं। तो बताइए, क्या आपके गांव में जो ग्राम सचिव होता है, सेक्रेटरी होता है, वो आता है कभी? आता है क्या? पता ही नहीं सर, हम तो जानते भी नहीं है कौन है हमारा ग्राम सचिव। तो मैं ये बताना चाह रहा था कि देखिए कितनी बड़ी बड़ी भर्तियां रुकी हुई है। ये तो HSSC का हो गया ये वाला काम। अब बात करते हैं क्लर्क। बेटा VacancyJobAlert.com से बिलोंग करता हूं मैं, मैं देख रहा हूं क्लर्क के कम से कम 17 से 18 नोटिस आ चुके हैं, भर गया है पेज पूरा लिख लिख के, कभी उसका डीवी, कभी एडिशनल, कभी ये कभी वो, मतलब इनसे एक भर्ती नहीं हो रही है। अब आपका टारगेट है, ये जो मैं Hashtag आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, ये सारे Hashtag आप लोग ज्यादा से ज्यादा Twitter पर लगाओ, अपने मुद्दे से भटको नहीं। ये नहीं होना चाहिए कि ये तो जेबीटी भर्ती वाला है, इसको जेबीटी का करने दो, मेरा काम तो कैनाल पटवारी ग्राम सचिव से है तो मैं तो वही करूंगा, ठीक है ना। मेरा तो सिर्फ मुद्दा हरियाणा पुलिस का है तो मैं हरियाणा पुलिस का ही करूंगा। तो आपकी डिमांड क्या क्या है? आपकी डिमांड है सिलेबस। सबसे पहली डिमांड क्या है आपकी? सिलेबस। प्यारे बच्चों, सिलेबस के बारे में आप सब जानते हैं कि कैसा खिलवाड़ होता है। आपको सिलेबस के नाम पर बोल दिया जाता है कि 75% जो आएगा वो आएगा रीजनिंग, मैथ, साइंस, इसके बाद कंप्यूटर, इसके बाद आपका इंग्लिश, और इसके बाद आपका हिंदी पिचहत्तर परसेंट बोल दिया, लेकिन इसमें यह नहीं बताया कि लेवल कहां का आएगा, इसमें यह नहीं बताया कि रीजनिंग कितने की, मैथ कितने की, साइंस कितने की, कंप्यूटर कितने की। मान लिया आपकी बात, आप लीजिए, ये सब्जेक्ट दसवीं तक हमें पढ़ने को मिलते हैं, आप लीजिए, आप पेपर में इनको रखिए, लेकिन ये कौन फाइनलाइज करेगा कि कितना कितना नंबर का आएगा और किस लेवल का आएगा। आप क्या करते हो, आप ग्रुप डी का पेपर लेते हो, आप ग्रुप डी के पेपर में जो पहले दिन पैटर्न आता है उस पैटर्न को रोजाना फॉलो करते हो, क्वेश्चन भी वैसा का वैसा पुट करते हो, सिर्फ वैल्यू बदलते हो। आप क्या करते हो, सिर्फ वैल्यू बदलते हो। तो ग्रुप डी का पहले दिन जो बच्चा पेपर देने जाता है वो तो बच्चों मैं आपको बता दूं, वो तो सिर्फ ये देखने जाता है कि सिलेबस क्या आ रहा है। ये हाल है हमारे HSSC का। पहले दिन जो बच्चा पेपर देने जाता है उसको तो यही मालूम पड़ता है कि सिलेबस क्या आ रहा है। दूसरे दिन वाला बच्चा थोड़ी बहुत तैयारी कर पाता है, तीसरे दिन वाला बच्चा ज्यादा सेलेक्ट होता है। क्यों? क्योंकि उसे पता लग गया कि जो पहले दिन आया था वही दूसरे दिन आया था, है ना, जो फर्स्ट शिफ्ट में आया था वही सेकंड शिफ्ट में आया था, सिर्फ वैल्यू चेंज हुई है। तो तीसरे दिन वाले बच्चे तो ऑटोमेटिक सेलेक्ट होंगे ना, होंगे कि नहीं होंगे? तो यहां पर सिलेबस डिसाइडेड होना चाहिए और इस तरह की हरकत नहीं होनी चाहिए कि जो पहले दिन पैटर्न दे दिया सेम पैटर्न पे क्वेश्चन आप मैथ और रीजनिंग के अगले दिन भी पूछ लेते हो, उससे अगले दिन भी पूछ लेते हो। भाई जो बच्चा पहले दिन गया वो तो सिलेबस देख के आ गया, लेकिन जो लास्ट वाले दिन गया वो सिलेक्शन ले गया। ठीक है, सिलेक्शन तो छोड़ो यार, सिलेक्शन कहां देते हैं, मतलब वो पास हो गया, हालांकि वो पास होके भी रो रहा है, फेल होने वाले तो चलो रो ही रहे हैं, वो पास होके भी रो रहा है, ठीक है ना, वो मुझे पता है रो रहे हैं। हमारे पास तो रोज कॉल आती है, हम आप लोग जानते हैं पूरे हरियाणा से कनेक्ट हैं, कितनी कॉल आती होगी दिन में, कितने मैसेज आते होंगे, सर इसका क्या रहेगा, सर इसका क्या रहेगा, और हम लोग रिप्लाई करते करते थक जाते हैं कि बेटा कुछ कहा नहीं जा सकता, भरोसा किस पे करें, HSSC भरोसे लायक ही नहीं रह गई है। तो आपको इन्हें जगाना है, आपकी बात आपको खुद पहुंचानी है, आपको अपनी बात पहुंचानी है। ऐसे ही हुआ हरियाणा पुलिस के पेपर में, पहले दिन जो पेपर देने गया बेचारा फंस गया, पहले दिन जो पेपर देने गया वो फंस गया। मैं आपको बता दूं, ऐसे ऐसे देखे हैं मैंने जिनसे ग्रुप डी क्लियर नहीं हुआ और वो आज हरियाणा पुलिस एसआई की ट्रेनिंग ले रहे हैं। कारण, क्योंकि उनका ग्रुप डी का पेपर पहले दिन था ब्रो, पहले दिन, और हरियाणा एसआई का पेपर उनका मान लीजिए आज सुबह हो चुका है तो शाम वाली शिफ्ट में था। तो मतलब कहीं ना कहीं वो उस चीज का फायदा उठा जाते थे कि पैटर्न सेम आना है, इस तरह के क्वेश्चन पे पकड़ कर लेते हैं, आधा घंटा एक घंटा लगता है, फायदा उठा लेते हैं। तो ये गलत है, ये बच्चों के साथ धोखा होता है, ऐसा नहीं होना चाहिए। दूसरा, सिलेबस मेंशन होना चाहिए कि क्या आएगा। आप लोग इतना मत लिखिए कि पिचहत्तर परसेंट यहां से आएगा, पच्चीस परसेंट हरियाणा की जीके आएगी, बस ये लिख के छोड़ देते हैं। तो भैया इससे कुछ नहीं होने वाला है, इससे हमारे बच्चे तैयारी करके भी जाते हैं, पूरा पूरा दिन पढ़ते हैं, लेकिन वहां जाके उनको पता चलता है कि जो मैं पढ़ के आया हूं वो तो सिलेबस में ही नहीं है।
ट्वेल्थ का मैथ पूछते हो आप, ग्रुप डी में आप ट्वेल्थ का मैथ पूछते हो, इलेवेंथ का मैथ पूछते हो, टेंथ बेस पे भर्ती है, आप इतना लेवल का मैथ पूछते हो, बताओ बच्चा कहां जाए भाई? जो साइंस बैकग्राउंड का बच्चा है वो तो दे भी देगा, बाकी बच्चे क्या करेंगे? समझ रहे हो ना आप लोग? टेंथ लेवल की भर्ती है तो टेंथ का ही रखो, ट्वेल्थ की भी है तो फिर अगर साइंस के क्वेश्चन देने हैं तो मैथ के क्वेश्चन देने हैं ट्वेल्थ के, तो फिर ट्वेल्थ मैथमेटिक्स वालों के लिए निकालो ना स्पेशल भर्ती। आप आर्ट वाले बच्चों और कॉमर्स वाले बच्चों को उसमें क्यों घसीटते हो? तो इस तरीके से आप लोगों की बहुत समस्याएं हैं बच्चों। आप तैयारी करके भी रो रहे हो, आप कॉन्फिडेंट होके वहां जाके रोने लगते हो, पेपर देते वक्त रोते हो, घर आकर रोते हो, फिर अगली आस में फिर बैठ जाते हो कि चलो अब हमारे पास एक और भर्ती आ रही है, उसमें लग जाते हैं। इतनी देर में कोई सेंट्रल गवर्नमेंट की आ जाती है, उसमें लग जाते हैं, लेकिन रिजल्ट कहीं से नहीं मिल रहा आपको। जैसे कल धुआं उठा, परसों धुआं उठा, तो आपके सामने नोटिस भी आया, एसएससी ने नोटिस दिया, लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ एक हमें बहकाने की कोशिश की गई है। बच्चों रुकना नहीं है, मुहिम बड़ी है, मुहिम को लंबा चलाना है। आगे देखो, आगे देखो, हम बात कर रहे थे यहां पर सिलेबस की 25% जीके हो गई हरियाणा की, 75% ये वाला हो गया। अब हमारा काम क्या है, हम लोगों को दो तीन काम करने हैं। अब एक तो आप लोगों ने काली पट्टी बांधकर आंखों पर, आंखों पर काली पट्टी बांधकर, हो सके तो जितना हो सके ये काम भी करो, काली पट्टी बांधकर अपनी इमेज लगानी है फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, जहां पर लोग आपको फॉलो करते हैं। आंखों पर काली पट्टी बांधो और वहां पर फोटो खींच के इमेज लगाओ, और उसके नीचे आप लिख भी सकते हो बाइकॉट HSSC, या फिर speak up for hashtag speak up for speak up for H S S C H S S C students. ठीक है बच्चों, इसमें गैप नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना, यहां पर गैप नहीं होना चाहिए। तो कितनी ज्यादा चीजें हैं जिनकी आपको सुधार की जरूरत है। Define syllabus, define calendar, also requirement of calendar, define calendar, calendar define कीजिए आप लोग पहले से ही। Define calendar, HSSC define calendar, हम कहेंगे HSSC आप कैलेंडर डिफाइन कीजिए, डिफाइन कैलेंडर। ठीक है, तो Hashtag के साथ ये सब आपको पोस्ट करना है। फेसबुक पे भी Hashtag के साथ करो, आप लोग Twitter पे भी Hashtag के साथ करो, ज्यादा इफेक्ट Twitter का आएगा, क्योंकि बड़े-बड़े नेता, बड़ी-बड़ी जो पार्टियां हैं, विपक्षी पार्टियां हैं, सब किस पे हैं भाई? सब Twitter पे हैं। हमें सरकार हटाने का मुद्दा ना उठाकर दूसरे बच्चों के बारे में ये सोच लेते हो कि भाई वो अपना करे हम अपना करें, नहीं, सबको कॉमन लेके चलो। मैं चाहता हूं कि आप HSSC के जो बच्चे हो, जो ग्राम सचिव पटवारी हरियाणा पुलिस की तैयारी कर रहे हो, वो लोग मुद्दा उठाओ जेबीटी का, साथ में मिक्स उठाओ, जेबीटी को भी ले लो साथ में, Hashtag जेबीटी भर्ती, Hashtag भर्ती, कुछ भी टीचर्स भर्ती, Hashtag टीचर्स भर्ती, HSSC टीचर्स भर्ती, कुछ भी लिखिए आप लोग। इस तरीके के Hashtag लगेंगे तो लोगों को समझ में आएगा कि मुद्दे क्या-क्या हैं। जो 5-6 Hashtag आपकी स्क्रीन पे चल रहे हैं, ये सारे Hashtag आपको अपने Twitter पे ले जाने हैं। ये सब मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूं, मैं क्या ट्वीट कर रहा हूं वो Twitter का मेरा लिंक भी नीचे दे रहा हूं, आप लोग उसे भी कॉपी कर सकते हैं, रिट्वीट कर सकते हैं। VacancyJobAlert का ऑफिशियल Twitter चैनल क्या पोस्ट कर रहा है उसे भी आप रिट्वीट कर सकते हैं। हम लोग बिल्कुल एग्जैक्ट आपके लिए ही काम करेंगे। और मेरी सभी टीचर्स से दरख्वास्त है, हरियाणा के सभी अध्यापकों से, कि आप लोग इन बच्चों के साथ आए, आप लोग इनके मुद्दे को उठाएं। देखिए, सेंट्रल गवर्नमेंट के मुद्दे को मत छोड़ देना बच्चों, क्योंकि ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपका हरियाणा से काम चल जाएगा, आपको सेंट्रल गवर्नमेंट में भी जाना है, आपको हरियाणा गवर्नमेंट में भी जाना है। तो बच्चों गेट रेडी, हल्ला बोल हल्ला बोल। समझ रहे हो ना आप लोग बातों को, क्योंकि युवा बेरोजगार है, अनपढ़ नहीं, ना समझ नहीं, ठीक है ना। युवा सिर्फ बेरोजगार है, युवा अनपढ़ या ना समझ नहीं है, बेवकूफ नहीं है। आपको रेलवे भी गोली देगी, आपको HSSC भी कुछ दिन में गोली देगी। आपको उस गोली से नहीं मानना है, आपको इसको लंबा खींचना है। जितना लंबा खींचोगे संशोधन होगा, नए नियम बनेंगे, अच्छे से कार्रवाई होगी। अगर आप नहीं खींचोगे तो किसी पे जू नहीं रहेंगी। आपका काम है रुके रहना 15-20 दिन के लिए। Twitter अकाउंट 15-20 दिन के लिए बना लो, फिर से डिलीट कर देना। कब डिलीट कर देना? जब तक मंजिल प्राप्त ना हो जाए उससे पहले डिलीट मत कर देना। तो प्यारे बच्चों, टीम VacancyJobAlert आपसे इतनी दरख्वास्त करेगी कि हम भी आपके साथ हैं, आप भी हमारे साथ आइए और मिलकर लड़ते हैं। इस बार हम अपनी सारी की सारी समस्याएं का समाधान करवा कर रहेंगे। समझ रहे हो ना बच्चों, कैलेंडर बहुत जरूरी है। हमें एस HSSC और SSC और रेलवे सबका कैलेंडर चाहिए, कैलेंडर चाहिए और उस कैलेंडर पे लिखित में चाहिए, चाहिए कि जो लिख दिया वो लिख दिया। आप ऐसे नहीं कि 3 महीने बाद फिर री एडवर्टाइजमेंट, फिर री एडवर्टाइजमेंट, ये नहीं चाहिए हमें, ठीक है ना। एक तो आप भर्तियां कम कर सकते करते हो और ऊपर से उनको भी टाइम पे नहीं करते हो, ठीक है। तो हम फांसी नहीं खाएंगे, हम आवाज उठाएंगे, ठीक है। कुछ बच्चों ने फांसी खाई है पिछले समय में, मजबूर परेशान होकर, बहुत हैं। शायद आप लोग नहीं जुड़े हुए हो सोशल मीडिया से तो आपको पता नहीं लगता है। हम जुड़े हुए हैं, हमें पता लगता है। हम मीडिया का बाइकआउट करेंगे, हम मीडिया को नहीं देखेंगे, न्यूज़ चैनल को नहीं देखेंगे। मैं बता रहा, जब मेरे पिताजी उस चीज़ को बाइकआउट कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं? उनको तो पता भी नहीं था कि ऐसी कोई मुहिम चलने वाली है। 10-15 दिन पहले उन्होंने ये कह दिया कि मीडिया बकवास करता है, मीडिया सिर्फ और सिर्फ बकवास करता है वो न्यूज़ चैनल लगाने ही नहीं देते हैं अब, ठीक है। शाम को फ्री होते हैं, टीवी देखते हैं, मूवी देखते हैं, उनका मन करता है वो देखते हैं, लेकिन न्यूज़ चैनल नहीं देखते हैं, डिस्कवरी चैनल देखते हैं। लेकिन इन सबसे आप लोगों को दूर हटकर अपने मुद्दे पे बना रहना है। आप लोगों को अपना सोशल मीडिया का फायदा उठाना है, अपने एंड्रॉयड फोन का फायदा उठाना है, क्योंकि आपकी आवाज उठाने आप ही आओगे, कोई और नहीं आएगा। धन्यवाद बच्चों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। कल फिर आऊंगा मैं आप लोगों के लिए कुछ नई बातें लेकर। और कल 11 बजे ट्विटर अभियान शुरू हो रहा है, 3 सितंबर को ट्विटर अभियान शुरू हो रहा है और इसको छोड़ना नहीं है जब तक मंजिल प्राप्त ना हो जाए। धन्यवाद आज के लिए।